पानी और हवा की तरह आग भी हमारी जिन्दकी का एहम हिस्सा है जो खाना पकाने से लेकर सड़्दियों में राहत देनी का काम करता है लेकिन कई बार ये हमारी जान का दुश्मन मन जाता है जीवन में कई हाथ से ऐसे हो जाते हैं जिनका अंदास पहले से नहीं लगा पाते ऐसा ही है हमारी तवचा का आग से जुलस जाना ऐसी स्थिती में आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना चाहिए इस सिचुएशन में कुछ घरेल उपाय आप कर सकते हैं जैसे कि पहले आप थंदा पानी लीजिए जब तवचा आग से जल जाती है तो सबसे पहले कदम ये उठाईए कि तवचा को थंडे पानी से धोए ये प्रभावित एरिया को थंडा करने में मदद करता है और तवचा की जलन को कम करता है ध्यान दे कि पानी का तापमान बहुत अधिक नहीं होना चाहिए दूसरा है अलोवेरा जेल अलोवेरा जेल तवचा को थंडा करने और सूजन को कम करने में मदद कर सकता है आप अलोवेरा के पत्तों को काट कर उनके रस को जले हुई स्किन पर लगा सकते है तीसरा है दूद दूद की कुछ बूंदो को जले हुई स्थान पर लगाने से तवचा को राहत मिल सकती है दूद की ठंडक और उसमें मौजुज, विटैमिन और प्रोटीन तवचा को जल ठीक कर सकता है चौता है हल्दी और मलाई हल्दी में anti-inflammatory good होते हैं और मलाई तवचा को portion प्रदान करती है एक छोटी सी मात्रा में हल्दी को मलाई के साथ मिलाकर जले हुई स्थल पर लगाया जा सकता है पांचरा है प्रियागु पेस्ट प्रियागु पेस्ट तवचा को जल आराम पहुचा सकता है आप प्रियागों को पीज कर पेस्ट पना सकते हैं और इसे जले हुस्थान पर लगा सकते हैं छटा है डॉक्टर की सला जब तोचा हद से जादा जल जाए तो कई बार घरेलू उपाए काम नहीं आते ऐसे मैं आपको तुरंट डॉक्टर की सला लेनी चाहिए ताकि जलने के आफ्टर इफेक्स से बचा जा सके बीरो इपोर्ट परियावरन पोस्ट